Hello everyone watching this video, I am Naveen. आज इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स सीखते हैं जिनके सिनोनिम्स भी दिए गए हैं। तो एक वर्ड से हम कई वर्ड्स सीखते आएँगे, यानी आप कहीं नोट भी कर लें ताकि बाद में रिवीजन करते रहें और आप सीखते रहें। So the first word is ability. Ability क्षमता है आपके अंदर, तो इसके जो सिनोनिम्स हैं कैपेबिलिटी, कैपेसिटी या कॉम्पिटेंस या पावर, ये इसके सिनोनिम्स हैं। तो इनमें से आप कोई वर्ड यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टेज। शॉर्टेज का अर्थ होता है कमी, तो इसके लिए आप डर्थ यूज़ कर सकते हैं, स्कारसिटी या डेफिशिएंसी। नेक्स्ट इंक्रीज। इंक्रीज बढ़ना, तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं इंक्लाइन, एक्सीलरेट या expedite. Next word is clear. तो क्लियर के लिए आप यूज़ कर सकते हैं अपेरेंट, विजुअल या फिर ऑब्वियस। इस तरह से ही प्राउड, कोई व्यक्ति घमंडी है तो उसे आप प्राउड या फिर एरोगेंट बोल सकते हैं, या हॉटी या फिर कंसीटेड, इन वर्ड्स का यूज़ कर सकते हैं। आर्टिफिशियल, कोई बनावटी है, कृत्रिम है, तो उसके लिए आप, आप जो है मैनमेड यूज़ कर सकते हैं, अननेचुरल और सिंथेटिक, इन सब का मतलब है आर्टिफिशियल। नेक्स्ट क्रूअल, इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं अनकाइंड, ब्रूटल, फेरोसियस या वल्गर। नेक्स्ट ब्रेव, बहादुर, तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं करेजियस, वैलियंट या फिर बोल्ड। नेक्स्ट ब्रिलियंट, इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं इलस्ट्रियस, इंटेलिजेंट या फिर स्किलफुल। नेक्स्ट हैप्पी, इसके लिए आप वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं जॉयफुल, चीयरफुल या फिर बॉयंट या glad. Next and last word calm, कोई शांत है, शांत जगह है तो काम, इसके लिए यूज़ कर सकते हैं क्वाइट, ट्रैंक्विल, रिलैक्स्ड या फिर पीसफुल। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, आप इन्हें अलग-अलग जगह पर अलग-अलग वर्ड्स को यूज़ कर सकते हैं। हो सकता है कि कहीं भी आपको इन वर्ड्स में से कोई भी वर्ड लिखा हुआ मिल जाए तो आप इन्हें समझ पाएँ कि हाँ इसका अर्थ यही है। तो हमें ज़रूरी नहीं है कि हमें जो सिंपल वर्ड्स याद हैं वही हमें कहीं मिलें देखने को पैराग्राफ में, पैसेज में। हो सकता है इनमें से भी हमें अलग तरह के वर्ड्स मिल जाएं, इस वजह से हमें सिनोनिम्स सीखना बहुत ज़रूरी है। So thank you so much for watching this video and keep watching the same types of video I will be uploading, and uh, we will learn in those videos some vocabulary and some grammar rules also. So thank you.